नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल MISSION MARKETING में और मैं आपका होस्ट नरेश। आज मैं चर्चा करने वाला हूँ मिथाइल ब्रोमाइड और उसके द्वारा किए जाने वाले fumigation की। Fumigation एनक्लोजर कैसे आपको तैयार करना है और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लाइक शेयर कर दें और घंटे के निशान को दबा करके हमारा सहयोग करें ताकि आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले जा सके। आइए सीखते हैं कुछ नया और आज की इस श्रृंखला में हम लोग सीखेंगे मिथाइल ब्रोमाइड और उससे जुड़े हुए कुछ सवाल। जब हमें कोई चीज़ एक्सपोर्ट करनी होती है तो मिथाइल ब्रोमाइड द्वारा उसका fumigation किया जाता है। बाहर से इम्पोर्टेड चीज़ जब आती है तो भी उसका fumigation होता है और कई बार मिथाइल ब्रोमाइड से होता है और कई बार जो है उसका एएलपी से होता है। अलग-अलग देशों में अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। ऑस्ट्रेलिया जो है वो सबसे ज़्यादा मिथाइल ब्रोमाइड कंज्यूमिंग देश है और वहाँ जो है जो ट्रीटमेंट होकर के जाता है उसमें डोज भी सबसे अधिक लगती है। नॉर्मली जो है 32 ग्राम की डोज मिथाइल ब्रोमाइड की होती है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के केस में वो डोज 100 पर पहुंच जाती है। एक मिथाइल ब्रोमाइड की कैन डेढ़ पौंड और एक पौंड की कैपेसिटी में आती है। एक पौंड की जो होती है उसमें चार सौ चौवन ग्राम मिथाइल ब्रोमाइड आती है। मिथाइल ब्रोमाइड जो होती है वो एक ऐसी गैस है जिसमें से कोई स्मेल, किसी तरीके की बदबू नहीं आती है और यदि वो लीकेज हो जाए तो उसका पता भी नहीं चलता है और बहुत ही घातक है, आपके प्राणों को ले सकती है। इसी चीज़ से बचने के लिए मिथाइल ब्रोमाइड में 2% क्लोरोपिक्रिक अलग से एजेंट मिलाया जाता है, जिसकी वजह से उसमें से जो है आँखों में जलन और स्मेल आती है। स्मेल और आँखों की जलन से ही पता लगता है कि यहाँ मिथाइल ब्रोमाइड का इस्तेमाल हुआ है। जो स्मेल होती है वो ना के बराबर होती है और उसका आपको आसानी से पता नहीं लगता है। जो एक्सपर्ट है वही जान पाएगा कि यहाँ कुछ चल रहा है। नॉर्मल व्यक्ति को उस गैस का आभास नहीं होगा, लेकिन आँखों में जलन से ज़रूर ये पता लग जाएगा कि यहाँ गैस प्रभावित एरिया है।
क्लोरोपिक्रिक जो है वो दो परसेंट की मात्रा में इसीलिए मिलाई जाती है ताकि आँखों की जलन से ही आपको आभास हो जाए कि यहाँ कुछ हो रहा है। कैलकुलेशन के समय आपको 98 परसेंट से ही डोज को निकालना होगा। 100 ग्राम की डोज ऑस्ट्रेलिया में रिकमेंडेड है, बाकी कंट्रियों की डोज अलग अलग निर्धारित की गई है। उसका एक मैनुअल है, उस मैनुअल को पढ़ करके आपको डोज को निकालना होगा। डोज निकालने का भी एक प्रॉपर फार्मूला होता है और उसी फार्मूले से आपको पहले एरिया का मेज़रमेंट करना होगा और एरिया के हिसाब से कितनी गैस और कितनी डोज रिक्वायर्ड है उसका एक सॉल्यूशन बना करके आपको वहाँ देना है। यानी कि सॉल्यूशन जो से अर्थ है वो कैलकुलेशन से है। अब बात आती है कि एनक्लोजर और गैस का प्रयोग कैसे करना है। तो एनक्लोजर आपको जैसे एएलपी में किया था वहाँ एनक्लोजर वैसे ही बनाना है, बस उसमें जो है आपने टैबलेट का प्लेसमेंट पहले कर दिया था और इसमें आपको गैस एनक्लोजर तैयार होने के बाद इंट्रोड्यूस करनी है। वहाँ गैस 36 घंटे में बनती थी और यहाँ आपको डायरेक्ट गैस को ही एंटर कराना है। ये मेजर डिफरेंस दोनों ट्रीटमेंट के अंदर है। अब आपने जो है उस एनक्लोजर को बना लिया है और चारों तरफ सैंड बैग वगैरह सब कुछ लगा दिया है। जब आप एनक्लोजर बनाएंगे तो उसमें एक एक्सल फैन अच्छी कैपेसिटी का आपको इस तरीके से रखना है कि उसके अंदर हवा को रोटेट किया जा सके। ये एनक्लोजर के अंदर रखा जाएगा क्योंकि ये गैस थोड़ी सी भारी होती है और ये ऊपर से नीचे की तरफ बैठ जाती है। इसको सर्कुलेट करा करके और पूरे एनक्लोजर के अंदर प्रॉपर दबाव बने उसका, उसके लिए हमें आधा पौना घंटा फ़ैन को चलाना होता है। तो फ़ैन को रनिंग कंडीशन में वहाँ रखना है और उसका स्विच बाहर रखना है ताकि उसको आप ऑन ऑफ आराम से कर सकें। फ़ैन को आपने एनक्लोजर में लगा दिया है। अब बात आती है कि हम मिथाइल ब्रोमाइड को रिलीज़ कैसे करेंगे। देखिए, रिलीज़ करने से पहले एक कैन को आप ले लेंगे और कैन की जो है पाइप की फिटिंग होती है, वो पाइप के ज़रिए जो है कैन रिलीज़ करनी है। जो गैस हमारी रिलीज़ करनी होती है तो गैस को रिलीज़ जब आप करेंगे तो कैन से गैस एक पंचर मशीन होती है, उस पंचर मशीन से पंच करेंगे और उस पंच में से जो पंचर है वहाँ उसमें एक पाइप लगाने की जगह होती है, उसके ऊपर स्टील का जो पाइप होता है उस स्टील के पाइप में एक आप प्लास्टिक का पाइप ऊपर से फिट कर देते हैं। उसमें पाइप को आप जोड़ करके और एक बॉयलर टाइप का हमारे पास होता है जिसमें पानी को गर्म किया जाता है, और पानी को गर्म करने वाला जो हमारा यंत्र होता है वो डेढ़ बाई डेढ़ फीट का चकोर स्क्वायर जो है एक ड्रम होता है। उसके अंदर जैसे हीटर होता है, हीटर की तरीके से ही पानी को बॉयल करने के लिए एक यंत्र का जुगाड़ किया जाता है। यानी कि वो पानी उसमें जो है उस डेढ़ बाई डेढ़ के चकोर टब में आपका पानी गर्म होता है और उसके अंदर 12 से 16 स्क्वायर फीट लंबी तांबे से बनी हुई एक पाइप होती है जो सर्कल में उसको रोटेट करके कोयल का रूप दिया जाता है। उस कोयल का एक पॉइंट ऊपर रहता है और एक पॉइंट नीचे रहता है और बीच में वो पूरा जो कोयल है पानी में डूबी रहती है। अब आपको उस पात्र का पानी गर्म कर देना है 100 डिग्री सेल्सियस पे, और जो ऊपर का हिस्सा है वो आपके जो पंचर मशीन आपके हाथ में है उसका पाइप उस कोयल के ऊपरी हिस्से से जुड़ेगा और नीचे वाले हिस्से से आपका रिलीज वाला पाइप जुड़ेगा और वो पाइप स्टैक के एनक्लोजर के अंदर जाएगा। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो कैन आपके हाथ में है, जो कैन आपके हाथ में है वो कैन की जो सीलिंग है, जहाँ से वो कैन आपस में जुड़ी हुई है, वो जोड़ पंचर के सामने नहीं आना चाहिए। यानी कि जो हिस्सा पंचर करते समय जो पाइप उसके अंदर कैन में घुसने वाला है वहाँ वो जोड़ नहीं आना चाहिए। बाकी कहीं से भी कैन को आप सेट कर सकते हैं। कैन उसमें आराम से रखी जा सकती है, इतनी जगह होती है। और फिर उसको आपको अचानक से पंच करना है। झटके से पंच करेंगे तो अच्छा पंच होगा, और यदि आप उसे धीरे-धीरे करने की कोशिश करेंगे तो लीकेज होके गैस आपके ऊपर भी गिरने के चांसेस हैं। और एक बात का विशेष ध्यान रखिए, यदि ये गैस आपकी बॉडी के ऊपर गिर जाती है तो ये आपकी बॉडी में डिपॉजिट हो जाएगी, वहाँ से निकल नहीं पाएगी। यानी कि आजीवन आपको गैस के साथ ही रहना पड़ेगा और जिस हिस्से पर ये डलेगी उस हिस्से को बुरी तरीके से जला देगी। यदि ये गिर जाती है तो तुरंत ही आप पानी में हाथ को डाल दीजिए और डॉक्टरी सहायता ले लीजिए। खाली जो पंचर कैन है उनको भी आपको पानी की बाल्टी में ही डालना है। आप जहां पंचर कर रहे हैं वहां आपको एक पानी की बाल्टी हमेशा रख। अब आपने गैस को रिलीज़ करके अंदर कर दिया है और एक्सल फैन को चला दिया है। आधे पौने घंटे उसको आप चलाइए, गैस पूरे में सर्कुलेट हो जाएगी और 24 घंटे बाद आप उस एनक्लोजर में एक बार मेजरमेंट ले लीजिए। MBR का एक मॉनिटर आता है जिससे आप गैस की रीडिंग ले सकते हैं। ऐसे ही एएलपी का भी एक मॉनिटर आता है जिससे आप चेक कर सकते हैं कि कितना गैस, कितना पीपीएम अभी अंदर है। और लीक चेक डिडक्टर एक होता है, MBR के लिए भी होता है और एएलपी में भी होता है। उससे आप जब गैस छोड़ देंगे उसके बाद स्टैक के चारों तरफ लेकर के उसको घूमें तो आपको पता चल जाएगा कि लीकेज कहाँ से है, आप उसको भी रोक सकते हैं। एक वीडियो हम स्पेशली जो है वो यंत्रों के ऊपर बनाएंगे कि कौन सा यंत्र किस समय काम आता है और क्या-क्या इक्विपमेंट हमें fumigation के लिए चाहिए, तो वो लिस्ट के साथ एक दिन हम आपको हाजिर होंगे और एक वीडियो उस पर देंगे। ये मोटा-मोटी हमने आप MBR के बारे में आपको बता दिया है। 24 घंटे के बाद आप एनक्लोजर को खोल भी सकते हैं और सबसे फास्ट तरीके से आपका ट्रीटमेंट हो चुका है, fumigation कंप्लीट हो गया है। इसमें भी आपको वही सावधानियां रखनी है कि ट्रीटमेंट आपको कभी भी रेजिडेंशियल एरियाज़ में नहीं करना है। सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग एयरपोर्ट पे या फिर जहां कार्गोज़ डिलीवर होते हैं वहां होता है, शिपिंग यार्ड में होता है, कंटेनर पे होता है। कंटेनर जब बाहर एक्सपोर्ट के लिए जाते हैं तो पूरे पूरे कंटेनर को ही हमें फ्यूमिगेट करना होता है और वो सारे कार्य अधिकतर MBR से होते हैं। MBR ओजोन परत को नुकसान पहुंचाती है, इसलिए भारत में ओजोन परत को बचाने के लिए MBR का प्रयोग डोमेस्टिक वर्क में नहीं किया जाता है। वहाँ हम एएलपी का प्रयोग करते हैं, लेकिन ये एक्सपोर्ट का मामला है तो यहाँ होता है। आपको इसका प्रॉपर रिकॉर्ड रखना होगा, आपने कितनी MBR खरीदी, किस ट्रीटमेंट में और किस कंसाइनमेंट पे आपने कितनी MBR का इस्तेमाल किया, उसकी एक मंथली रिपोर्ट dppqs department को जाती है।
जो आपका ऑथराइज ऑपरेटर है, जिसके नाम से लाइसेंस है, उसको वो रिपोर्ट सील साइन करके भेजनी होती है और उसकी पूर्ण रूप से जिम्मेदारी होती है कि मिथाइल ब्रोमाइड का इस्तेमाल नाजायज़ न किया जाए। तो इस तरीके से जो है आपको MBR करनी होती है, उसका सर्टिफिकेट आपको इशू करना होता है और सर्टिफिकेट की एक कापी आपके पास होती है, एक कापी जो है कंसाइनमेंट के साथ में लग करके जाती है और एक कापी आपकी जो है वो dppqs में जमा होती है कि आपने ये कंसाइनमेंट किया है। बिल अलग से बनेगा, बिल और सर्टिफिकेट में बहुत डिफरेंस होता है। धन्यवाद।